बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं Chicken Pasta, जो कि हम ओवन में बेक करेंगे। ये बहुत क्रीमी सा और मज़ेदार सा पास्ता बनता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पास्ता तैयार करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए पास्ता से तीन गुना पानी, दो टेबलस्पून तेल या ऑयल और एक चाय की चम्मच या वन टीस्पून नमक। पानी को हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। जब इसमें बॉईल आ जाए या ये उबलना शुरू हो जाए तो इसमें हम 350 ग्राम पास्ता या 350 ग्राम पास्ता हमने जो वज़न लिया था, जो भी आपको किसी भी शेप का पसंद है, किसी भी शक्ल का पसंद है, वो इसमें डालकर बना लेंगे। फिर जब ये उबल जाएगा और पक जाए तो हम इसको इस तरीके से ड्रेन कर लेंगे और उसके ऊपर ठंडा पानी डाल के थोड़ी देर के लिए हम इसके ऊपर ठंडा होने देंगे और इसके ऊपर फिर ऑयल डालकर एक साइड पर रख देंगे। मैरिनेट तैयार करने के लिए 250 ग्राम चिकन लेकर उसको छोटे छोटे क्यूब्स की सूरत में काट लेना है और फिर इसमें हम शामिल करेंगे एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, एक टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च या पिसी हुई काली मिर्च, एक ही टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून सोया सॉस। और एक ही टीस्पून नमक। तमाम मसालों को चिकन के ऊपर अच्छे से कोट करके पंद्रह मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। चिकन सॉस तैयार करने के लिए हम एक बड़े पैन में तीन टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। लो मीडियम हीट पर हम इसे बना रहे हैं। एक जवा लहसुन का लेकर उसको छोटा छोटा सा चॉप कर लेंगे और ऑयल में हमने उसे इतना पकाना है कि उसका कलर, उसका रंग जो है वो थोड़ा सा पिंक की तरफ चला जाएगा। जब ये थोड़ा सा पिंक हो जाए तो इसमें हम शामिल करेंगे चॉप किया हुआ प्याज। प्याज अपनी मर्ज़ी से भी ले सकते हैं, मैंने बहुत थोड़ा सा लिया है, सिर्फ एक चौथाई कप अनियन लिया है मैंने या एक चौथाई कप प्याज लिया है। उसको थोड़ा सा हल्का सा सौते करना है, थोड़ा सा पकाना है बस एक मिनट के लिए। और फिर इसमें जो हमने पंद्रह मिनट के लिए मैरिनेट करके चिकन रखा हुआ था वो इसमें शामिल कर देना है और उसको इसके साथ हमने पकाना है।
चिकन जो है चूँकि थोड़ी ड्राई है, इसमें हमने पानी डाल डाल कर थोड़ा सा इसको पकाते जाएंगे। पाँच से सात मिनट के करीब इसमें जो है ये पकने में लगते हैं। चिकन का कलर चेंज हो जाएगा और हम इसको पानी थोड़ा सा डालकर दो मिनट के लिए ढक कर पकाएंगे। चिकन बहुत अच्छे से गल गया है तो हम इसमें शामिल करेंगे एक कप भर कर टोमेटो सॉस और इसके साथ ही हम डाल देंगे दो टेबलस्पून चॉप्ड कैप्सिकम या शिमला मिर्च। मेरे पास पीले रंग की शिमला मिर्च है, आपके पास जिस भी रंग की शिमला मिर्च हो आप वो अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। इसके साथ ही शामिल कर देंगे इसमें आधी टीस्पून ओरेगनो और इसको फिर ढककर पाँच से सात मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे लो मीडियम हीट पर। पाँच से सात मिनट इसको पकते हुए हो गए हैं। इसमें बस चम्मच चलाकर चूल्हे से एक तरफ हीट से हटाकर साइड पर हम इसको रख देंगे और फिर हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ आएंगे। इस स्टेप में हम तैयार कर रहे हैं White Sauce. एक पैन में ढाई टेबलस्पून बटर ले लीजिए। लो मीडियम हीट पर हम ये बनाएंगे, ज़्यादा तेज़ पर नहीं बनाना। बटर को विस्क की मदद से हमने मेल्ट कर लेना है। जब ये मेल्ट होना शुरू हो जाए तो हम इसमें डालेंगे मैदा यानी कि वाइट फ्लावर। वो डालकर ये दो टेबल स्पून हमने इसमें डाला है और इसको तेज़ी से विस्क के साथ, विस्क की मदद से इसको जल्दी जल्दी से इसके साथ मिक्स कर लेना है बटर के साथ। एक मिनट तक हमने इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद स्टोव या तो बंद कर दीजिए और फिर इसके ऊपर बनाएं, या स्टोव से हटाकर थोड़ी देर के लिए स्टोव से हटाएं और फिर इसको वापस स्टोव पर लेकर जाएं, ताकि एक स्मूथ सा, एक बिल्कुल नरम सा एक टेक्सचर का मटेरियल जो है वो रेडी हो जाएगा। दो मिनट के लिए हमने इसको इस तरह से ही बनाना है। जब ये इस तरह बन जाए तो हमने 500 ml हल्का सा नीम गर्म किया हुआ दूध लिया है। थोड़ा थोड़ा कर कर हम इसमें मिक्स करते जाएंगे। अच्छे से मिक्स करना है इसलिए क्योंकि इसमें गुठलियाँ नहीं बन जाएं। अगर ये गुठलियाँ बन गई तो फिर हमारी जो White Sauce है वो अच्छी तैयार नहीं होगी। थोड़ा थोड़ा दूध कर डाल के विस्क करते जाइए।
और इसको इतना हमने पकाना है कि अब इसमें इस तरीके से उबाल आना शुरू हो जाएगा। जब इसमें उबाल आ जाएगा तो हम इसमें करेंगे आधा कप मोज़रेला चीज़। अगर मोज़रेला चीज़ आपके पास नहीं है तो आप चेडर चीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस जैसे ही हम इसको इसमें डालेंगे तो ये थिक होना शुरू हो जाएगी। थोड़ी सी इसको हम स्टोव से हटाएंगे। आधी टीस्पून काली मिर्च और आधी टीस्पून हमने इसमें नमक डालना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। स्टोव हमने बंद कर देना है। इस तरह से एक अच्छे से White Sauce जो है ये हमारी तैयार हो गई है। स्टोव से हटाकर साइड पे रख दें। तमाम तैयार शुदा चीज़ों को हम अब एक जगह पर इकट्ठा करेंगे। चिकन के साथ पास्ता को अच्छे से मिक्स करके White Sauce जो हमने अभी तैयार की थी वो भी हम इसी में शामिल करके इसको अच्छे से मिला लेंगे और इनको तीनों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे एक दूसरे के साथ। नमक और काली मिर्च आप अपने हिसाब से इस मरहले पर एडजस्ट कर सकते हैं। एक बेकिंग डिश में ये तैयार शुदा मटेरियल जो है उसको सेट करके उसके ऊपर हम मोज़रेला चीज़, दो कप मोज़रेला चीज़ मैंने लिए था, वो हम इसके ऊपर किनारों पर और हर तरफ से इसको अच्छे तरीके से फिल कर लेंगे। हर तरफ से इसको भर देना है। 375 डिग्री फ़ारेनहाइट 190 डिग्री सेंटीग्रेड पर ओवन को ऑन करके 25 मिनट के लिए हमने ये बेकिंग के लिए रख देना है। जब ये बेक हो जाए तो हमने ब्रॉयल ऑन करना है ओवन का और हमने उसको पाँच मिनट के लिए मज़ीद बेक करना है, यहाँ तक कि जो मोज़रेला है वो बबली हो जाएगी और गोल्डन भी हो जाएगी। और फिर हमने इसको बाहर रैक पर निकाल लेना है क्योंकि ये बहुत शदीद गर्म होता है। इस तरीके से हमारी बहुत ही मज़ेदार Chicken Pasta जो है वो बेक हो गई है। बहुत मज़ेदार और स्मूथ बनी थी। इसको आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।